पराठे तो आपने काफ़ी खाए होंगे, पर कभी आपने bread crumbs paratha खाया है क्या? अगर नहीं खाया तो आपको ये रेसिपी ज़रूर देखनी चाहिए। स्वागत है आप सभी का Raunak Recipe में। तो आज हम बनाने वाले हैं bread crumbs aloo ka paratha recipe। खाने में bread crumbs parathe बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही डिलीशियस होते हैं। आप भी इस रेसिपी को एक बार घर पे ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, जानते हैं bread crumbs aloo ka paratha बनाने की विधि। बट फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि हमारी आने वाली रेसिपी आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना स्टार्ट करते हैं bread crumbs aloo ka paratha. Aloo ka paratha को बनाने के लिए सबसे पहले जो हमने यहाँ पे इंग्रेडिएंट्स यूज किए हैं, हमने यहाँ पे दो medium size के उबले हुए आलू लेने हैं। आलू को सबसे पहले हमें अच्छे से उबाल लेना है और उबालने के बाद इन्हें हमें रूम टेम्परेचर पे ठंडा होने देना है और उसके बाद इसे हमें अच्छे से छील लें और छीलने के बाद इसे हमें थोड़ा अच्छे से इसे मैश करके रख लेना है। साथ ही हमने यहाँ पे लिया है एक बाउल व्हीट फ्लोर यानी गेहूं का आटा और साथ ही हमने यहाँ पे लिया है एक छोटे साइज़ का प्याज, जिसको कि हमें बारीक तरीके से काट के रख लेना है। साथ ही हमने यहाँ पे ली है दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, जितनी बारीक हो सके उतनी काट लें। साथ ही हमने यहाँ पे लिया है एक इंच अदरक और अदरक को भी हमें बारीक तरीके से काट के रख लेना है। थोड़ा सा ताज़ा धनिया पत्ता लिया है, जिसको कि हमने बारीक काट के रख लिया है। आधा चम्मच हमने यहाँ पे लिया है जीरा यानी cumin seeds. आधा चम्मच हमने यहाँ पे लिया है ajwain. Ajwain स्वास्थ्य के लिए वैसे ही काफ़ी लाभदायक होता है, ये हमारे खाने को अच्छे से डाइजेस्ट करता है, तो इसे आप पराठों में ज़रूर यूज, यूज करें। साथ ही हमने यहाँ पे लिया है आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच हमने यहाँ पे लिया है लाल मिर्च पाउडर। अगर आप इसे बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसे कम कर सकते हैं। आधा चम्मच हमने यहाँ पे लिया है धनिया पाउडर, आधा चम्मच हमने यहाँ पे लिया है नमक। साथ ही हमने यहाँ पे लिया है इस रेसिपी का वो ख़ास आइटम और वो है आधा बाउल bread crumbs. Bread crumbs को मिलाने से जो हमारे aloo ke parathe हैं बिल्कुल सॉफ्ट और बिल्कुल फूले फूले से बनते हैं। तो अब हमें यहाँ पे एक बड़े साइज़ का बाउल लेना है और बाउल में हमें मैश किया हुआ आलू को डालना है और उसके बाद इसमें हम डालेंगे बारीक कटी हुई अदरक, साथ साथ इसमें हम डालेंगे हरी मिर्च, साथ ही इसमें हम डालेंगे जीरा, साथ ही हम इसमें डालेंगे ajwain.
हल्दी पाउडर, साथ ही इसमें मिलाने हमने लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच हमने यहाँ पे मिलाया है धनिया पाउडर। साथ ही इसमें मिलाएंगे बारीक कटी हुई प्याज। प्याज को हमें जितना बारीक हो सके उतना काट लें, इससे हमारे पराठे बहुत अच्छे बनेंगे। साथ ही हमें यहाँ पे मिलाना है ताज़ा धनिया पत्ता, जिसको कि हमने बारीक काट के रख लिया था। और साथ ही हमने यहाँ पे मिलाया है एक चौथाई चम्मच नमक, और जो बाकी बचा हुआ नमक है उसे हम बाद में यूज करेंगे। साथ ही अब हम यहाँ पे मिला रहे हैं अपना वो ख़ास आइटम यानी bread crumbs. अब हमें सारे आइटम को अच्छे से मिक्स करना है और मिक्स करते हुए इसे अच्छे से मैश कर लें और तब तक मैश करें जब तक कि हमारा सारा आइटम अच्छे से मिक्स ना हो जाए। और मिक्स करने के बाद इसे हमें एक अच्छा सा डो तैयार कर लेना है। तो हमने यहाँ पे स्टफिंग के लिए एक अच्छी सी डो तैयार कर ली है। तो चलिए अब पराठे के लिए आटा लगा लेते हैं। और आटे को हमने यहाँ पे एक बड़े साइज़ की परात में ले लिया है। उसके बाद इसमें हम डालेंगे नमक और नमक और आटे को करेंगे अच्छे से मिक्स। और मिक्स करने के बाद इसमें हम धीरे-धीरे करके इसमें पानी डालेंगे और थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते हुए इसे हमें अच्छे से और सॉफ्ट होने तक इसे अच्छे से गूँथ लेना है। पानी को हमें यहाँ पे एकदम ज़्यादा यूज़ नहीं करना है। धीरे-धीरे करके इसमें पानी डालते जाएंगे और इसे अच्छे से गूँथ लेंगे। आटा हमारा जितने अच्छी तरीके से लगा होगा हमारे पराठे जो हैं उतने ही सॉफ्ट और बहुत ही अच्छे से बनेंगे। तो इसलिए आप भी आटे को अच्छे से पहले गूँथ लें। तो हमने यहाँ पे आटे को अच्छे से लगा लिया है। तो पराठे के लिए मैंने यहाँ पे आटे को अच्छे से लगा लिया है। अब हम यहाँ पे लेंगे एक medium size के आटे का गोला। अब इसे हम दो हाथों के बीच में इस तरीके से रखेंगे और इसे एक गोल शेप दे देंगे। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे आटे के गोले को एक गोल शेप दे दिया है और इसी तरीके से हम जो बाकी बचे हुए आटे के गोले हैं इनको भी तैयार कर लेंगे। और उसके बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा सूखा हुआ आटा और सूखे हुए आटे में हम इस आटे के गोले को डिप करेंगे और इसे हम इस तरीके से फैला लेंगे, यानी बीच में थोड़ा सा ऊपर को उठा हुआ और साइड से एकदम पतला। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे स्टफिंग के लिए आटे के गोले को अच्छे से फैला लिया है। अब हम इसमें स्टफिंग करेंगे और स्टफिंग को करते वक्त ध्यान हमें यहाँ पे ये देना है, जितना हम आटे का गोले लेंगे उसी हिसाब से हमें स्टफिंग को लेना है। अब हम इसे बाएं हाथ से इस तरीके से अंदर को प्रेस करेंगे और दाएं हाथ के अंगूठे से इसको अंदर को दबाएंगे और इसे एक कटोरे का शेप देते हुए इसको हमें इस तरीके से अच्छे से बाइंड कर लेना है, यानी एक गोल शेप दे देना है। तो इसे अच्छा सा गोल शेप दे देते हैं।
तो इस तरीके से मैंने इसको एक अच्छा सा गोल शेप दे दिया है। अब मैं यहाँ पे आपको दूसरे तरीके से आटे का गोला बनाना दिखा रहा हूँ। मैंने यहाँ पे एक चकले में थोड़ा सा आटे का गोले को लिया है, उसे इस तरीके से हमें अच्छे से फैला लेना है और फैलाने के बाद यहाँ पे अब हम इस पर स्टफिंग करेंगे। तो यहाँ पे हमने स्टफिंग को यहाँ पे लिया है। अब इसे हम इस तरीके से अच्छे से एक कटोरे का शेप देते हुए हमें इसको भी अच्छे से बाइंड करना है, यानी इसको बंद करना है। और बंद करने के बाद इसे भी हम एक गोल शेप दे देंगे। तो पराठे के लिए हमने गोले तैयार कर लिए हैं। तो इसे थोड़ा सा सूखे आटे में डिप कर लें और उसके बाद इसके इसे इस तरीके से प्रेस करते हुए इसको थोड़ा सा इस तरीके से फैला लें। इस तरीके से इसे फैलाने से जो हमारी स्टफिंग है पूरे आटे पे अच्छे से फैल जाती है। तो अब हम इसे बेलना स्टार्ट करते हैं। हाँ, पराठे को हमें हल्के हल्के हाथों से बेलना है। मैंने यहाँ पे पराठे को बेलने के लिए सूखे आटे का यूज़ बिल्कुल नाम मात्र का यूज़ किया है। आप भी जितना कम हो सके उतना सूखे कम आटे का यूज़ करें। तो मैंने यहाँ पे पराठे को अच्छे से बेल के रख लिया है। तो चलिए अब इसे सेकना स्टार्ट करते हैं। और पराठे को सेकने के लिए मैंने एक तवे को मीडियम फ्लेम पे अच्छे से गर्म कर लिया है। और उसके बाद इसमें हम डालेंगे अपना paratha और पराठे को एक साइड से अच्छे से सिकने देंगे। जब हमारा paratha कुछ इस तरीके से दिखने लग जाए तो उसके बाद हमें पराठे को पलट लेना है और पलट के हमें इसे मीडियम फ्लेम पे पकाना है। और उसके बाद इसमें हम डालेंगे एक चम्मच तेल इस पराठे के ऊपर से। इस तरीके से हमें इसे अच्छे से फैला लेना है। आप चाहें तो घी के साथ भी इसे पराठे को तैयार कर सकते हैं। घी के साथ हमारे पराठे बहुत अच्छे बनते हैं। तो एक बार फिर से जब हमारा paratha कुछ इस तरीके से अपने आप ऊपर को उठने लग जाएगा तो हम इसे पलट लेंगे और पलट के दूसरे साइड से भी इसे हम मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। और उसके बाद हम इस साइड से भी थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे पराठे के ऊपर से। तो पराठे को मैंने यहाँ पे दोनों साइड से अच्छे से सेक लेना है। तो इस तरीके से इसे थोड़ा सा हल्का सा प्रेस कर लें और प्रेस करके इसे दो से तीन बार इसे पलट के अच्छे से मीडियम फ्लेम पे इसे सेक लें। ये देखिए फ्रेंड्स, जो हमारा bread crumbs aloo ka paratha है कितने अच्छे से फूल रहा है। आप भी इसी तरीके से bread crumbs parathe को घर पे तैयार कर सकते हैं। तो हमारा bread crumbs aloo ka paratha बनके तैयार हो चुका है। तो इसे एक प्लेट में अब निकाल लेते हैं और इसी तरीके से हम दूसरे पराठे को भी तैयार कर लेंगे। तो तवा हमारा पहले से गर्म है, तो इसमें हम डालेंगे अपना paratha और पराठे को हमें अच्छे से सिकने देना है। और जब हमारा paratha कुछ इस तरीके से दिखने लग जाएगा तो उसे हम पलट लेंगे और पलट के इसको इस साइड से हम इस पर थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे।
ऑयल को हमें अच्छे से पूरे पराठे पे ऊपर से फैला लेना है। अब इसे हम एक बार फिर से पलटेंगे और इसके दूसरे साइड से भी हम ऑयल लगा लेंगे। bread crumbs पराठे की जो खासियत है वो यही है, ये paratha अपने आप फूलने लग जाता है। जैसे ही इस पर आप तवे में रखेंगे और इसे पलटेंगे, ये दूसरे साइड से अपने आप फूलने लग जाता है। तो इस तरीके से आप भी bread crumbs parathe को एक बार घर पे ज़रूर ट्राई कर सकते हैं, ये सबको पसंद आती हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जो हमारा paratha है कितने अच्छे से फूल रहा है। तो इसे हमें करीबन दो से तीन बार इसे अच्छे से मीडियम फ्लेम पे पलट पलट के इसे सेक लेना है। तो हमारा bread crumbs aloo ka paratha बनके तैयार है। इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। हमारा स्टफ bread crumbs aloo ka paratha recipe बनके तैयार है। आप भी इसे एक बार घर पे ज़रूर ट्राई करें, आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। आपको मेरा bread crumbs aloo ka paratha banane ka tarika कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। साथ ही फ्रेंड्स, हमारी बाकी रेसिपी को देखने के लिए दिए हुए लिंक पे क्लिक करें। साथ ही फ्रेंड्स, चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगर रेसिपी अच्छी लगी तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं एक और डिलीशियस रेसिपी के साथ। Thank you for your watching.